नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो कन्या राशि वालों, बात करने वाले हैं महीने के अंतिम बचे दिन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, 28 फरवरी का ये दिन आपके जीवन में क्या धमाल मचाने वाला है, किन किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, किन किन संकटों के प्रति आपको सावधानी बरतनी चाहिए, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में निहित है। शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, आपको यह भी पता चलेगा कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। सबसे पहले जो भी लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख देगा, गुरु जी का सीधा आशीर्वाद प्राप्त करेगा। जो भी व्यापारीगण हैं उन सभी से अनुरोध करता हूं, बात को ध्यान से सुनिएगा। अगर आपके व्यापार में बहुत समय से उछाल नहीं आ रहा है तो इसका एकमात्र रीज़न यही लग रहा है कि आप पुराने तरीके से अपने बिजनेस को आयाम दे रहे हैं। अगर आप अपने दादाजी के समय के बिजनेस को अभी तक उसी अंदाज में चला रहे हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है, क्योंकि इसी की वजह से कस्टमर्स आपके पास नहीं आते हुए आपके कॉम्पिटिटर्स के पास जा रहे हैं। समय रहते संभल जाइए, नई आधुनिक तकनीकियों का इस्तेमाल कीजिए, अपने व्यापार को ऊंचाइयों पर लेकर जाइए। यकीन मानिए, आपने जो सोचा है वैसा ही होगा। जो भी नौकरी कर रहे हैं उनसे मेरा यही अनुरोध है कि अपने बॉस पर चिड़चिड़ करना छोड़ दीजिए। अगर वे नहीं होंगे तो आप भी नहीं होंगे, और अगर आप उन्हें प्रसन्न रखते हैं तो आप भी प्रसन्न रहेंगे। आपकी नौकरी और पदोन्नति समय-समय पर बहुत अच्छी तरह से चलती रहेगी। परंतु आप उनसे चिढ़ते हैं, उनका काम दिया हुआ समय पर नहीं करते हैं, जिससे आप उनकी आंखों में खटकने लगे हैं। तो इस प्रकार के जो भी लोग हैं उन्हें विशेष सावधानी समय रहते सचेत हो जाने की हम दे रहे हैं, क्योंकि समय के पास इतना समय नहीं है कि वो आपको समय दे सके। और अगर समय रहते आप संभल गए तो यही आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि दोस्तों मौका हर किसी को मिलता है पर बार-बार नहीं मिलता, और जो उस मौके को पकड़ लेता है वो जीवन में आगे निकल जाता है, और जो सोया रह जाता है वह पीछे रह जाता है। इसी के साथ दाम्पत्य जीवन में अगर नोकझोंक चल रही है तो समय रहते उसे दूर कर लेना है, क्योंकि हमेशा आपके जीवन साथी ने आपका अच्छा ही सोचा है और आपके अंदर जो भी गलतफहमी पनप रही है वो मात्र शक की बदौलत। शक को अपने जीवन साथी और अपने रिश्ते में न आने दें, अन्यथा बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी और आपके रिश्तों में दरार पड़ने की नौबत भी आ सकती है और आपको बाद में उनकी अहमियत महसूस होगी। तो क्यों ना अभी समय रहते हम संभल जाएं। इसी के साथ दोस्तों, अगर माता-पिता को बहुत दिनों से समय नहीं दिया है तो ये बिल्कुल सही समय है। उन्हें आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और उन्होंने आपको पढ़ा लिखा कर अगर इतना बड़ा किया है तो आपका भी कर्तव्य है कि आप उन्हें कुछ समय दें, उन्हें सुविधा दें, उन्हें आराम दें, उन्हें कुछ भी ऐसा काम करके दिखाएं जिससे वे प्रसन्न हों। तो ये आपकी जिम्मेदारी है और इसे संभालना है, क्योंकि अगर ऐसा आप करते हैं तो उनका जो आपको आशीर्वाद मिलेगा वो वाकई में निराला होगा, उसकी बात अलग होगी और वो आपके जीवन में नई ऊंचाइयों पर आपको लेकर जा सकता है। इसी के साथ में जो आपके घर में बुजुर्ग हैं, आप उन्हें बार-बार इग्नोर करते हैं, उनकी बात नहीं सुनते हैं, उनसे अच्छे से बात नहीं करते हैं, अभद्र तरीके से उन्हें चिढ़ाते हैं, कुछ भी बोल के धकेल देते हैं।
गलत बात है। उनका अनुभव आपको जीवन में सब कुछ दिला सकता है और उनका श्राप आपसे जीवन में सब कुछ छीन भी सकता है। तो ये आपके निर्भर है कि आप किस तरह से अपना जीवन जीना चाहते हैं। इंसान के हाथ में ही है कि वो कैसा जीवन जीना चाहता है। वो चाहे तो अपने जीवन नैया को संवार सकता है और वो चाहे तो बिगाड़ भी सकता है। ज़रूरत है अच्छे कर्मों की। हम आपको यही सलाह देंगे, जितना हो सके अपने कर्मों को शुद्ध रखिए, क्योंकि आप कहीं छिप नहीं सकते। किसी इंसान के घर पर चोरी करके आप कहीं नहीं सकते हैं, परंतु भगवान से आप कहीं नहीं सकते, क्योंकि धरती आकाश पाताल सब उन्हीं का है। आप उनसे किस प्रकार से छिपेंगे? तो अपने पापों को दूर रखते हुए शुद्ध कर्मों को बढ़ाइए, दान करिए जितनी आपकी क्षमता है। क्षमता अनुसार दान करने का तो बड़े बड़े ग्रंथों शास्त्रों में कहा गया है, और अगर आप अपनी क्षमता अनुसार भी दान नहीं करते हैं तो ये बहुत गलत बात है, आपको करना ही चाहिए। इसी के साथ दोस्तों विद्यार्थी गणों के लिए विशेष बात हम लेकर आए हैं कि अभी जो समय है ग्रह आपका बहुत अच्छा साथ दे रहे हैं और ग्रह ऐसा साथ बार-बार नहीं देते, और अगर आपने ग्रहों को अहमियत नहीं दी तो वे आपका साथ देना छोड़ देंगे और ऐसे में बड़ी परेशानी को आप अपने हाथों से में ही निमंत्रण करने वाले हैं। तो ऐसे में हम तो आपसे यही अनुरोध करते हैं कि जितना हो सके ग्रहों का साथ बनाए रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि जीवन पथ पर जितना भाग्य का साथ जरूरी है उतना मेहनत भी जरूरी है। भाग्य सितारे तो हमारा साथ देंगे ही देंगे, परंतु जब, जब हम भी मेहनत करेंगे, जब हम भी कठोर परिश्रम करेंगे और हम रुकेंगे नहीं। अक्सर ऐसा देखा जाता है आपके सामने कोई मुसीबत आ जाती है या पढ़ाई में कोई एक स्टेज आपसे पार नहीं होती है तो आपका मनोबल गिर जाता है कि अब मैं इसे नहीं करूँगा, परंतु हो सकता है जब अगली बार आप उसे देने वाले हो तब वो आपका फाइनल अटेम्प्ट हो और उस टाइम आप उसे पार करने वाले हो, पर आपने तो पहले ही छोड़ दिया, तो आपकी नैया तो पार होते होते रह गई। कहने का तात्पर्य है जब हम किसी मार्ग पर चल रहे हैं, चलते चलते बहुत थक गए हैं, हमने ये सोचा कि अब पलट जाते हैं, परंतु हो सकता है एक कदम के बाद ही सफलता हो, तो हमारा पूरा मार्ग जो हमने पैदल चला था वह पूर्ण रूप से व्यर्थ हो गया। तो आपका जीवन भी कुछ इसी तरह है, हमें एक के बाद एक कदम आगे बढ़ाते रहने हैं, चाहे हमें सफलता मिले या नहीं। सफलता नहीं भी मिलेगी तो ज़रूर सीखने को कुछ मिलेगा और उस सीख से आप ज़रूर सफल हो जाएंगे। इस बात का ध्यान रखिए। किसी से घृणा ईर्ष्या मत कीजिए, किसी से जलने की कोई बात नहीं है। आपको हमेशा सबका सम्मान करना है, चाहे फिर आपको दुश्मन ही क्यों ना हो, क्योंकि दोस्तों दुश्मन को मित्र बनाने की जो प्रवृत्ति आपने एक बार सीख ली तो आप जीवन में कुछ भी कर लेंगे और आपको कोई रोकने वाला नहीं रहेगा, आप सब कुछ करके दिखाएंगे। इसी के साथ दोस्तों अगर कोई आपके खिलाफ षड्यंत्र रचता है तो आपको उसके बारे में बुरा नहीं सोचना है, क्योंकि जो आपके बारे में बोल रहा है उसको तो भगवान देखेंगे, परंतु उल्टा आप ही ने उसके जैसा काम कर दिया तो फिर आप दोनों में कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा, फिर दोनों को समान रूप से सज़ा मिलेगी। परंतु अगर आप उसके बारे में केवल अच्छा सोचते हैं तो जो आपके लिए गड्ढा खोदेगा खुद वो उस ही गड्ढे में गिर जाएगा, इस बात की शत प्रतिशत गारंटी है। और दोस्तों व्यापार में आपको रिस्क नहीं लेनी है, बहुत बड़ी रिस्क, ऐसा भी नहीं है जोखिम बिना आप सफलता प्राप्त कर लेंगे। छोटी मोटी जोखिम है, परंतु अभी इस समय में आपको उतना जोखिम नहीं लेना है, अन्यथा गड़बड़ हो सकती है। और किसी भी अनजान व्यक्ति के सामने अपनी खास बातों को उजागर नहीं करना है, यहाँ पर भी दिक्कत हो सकती है। और आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आपको भटकाने का प्रयास कर रहे हैं, उनकी बातों में नहीं आना है। वीडियो महत्वपूर्ण मुद्दे पर थी। आने वाले चौबीस घंटों की सटीक भविष्यवाणी पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिएगा। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है ताकि हमेशा ऐसे वीडियोस आपको प्राप्त होती रहे। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।